भविष्य के सभी अध्यापक साथियों का DK Gupta यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं आपका योगेश सर और बाल विकास की तैयारी मैं आपको करवा रहा था और इसमें दो लेक्चर हो चुके हैं। बाल विकास का कोर्स हमने अभी शुरू किया है, तो जितने भी स्टूडेंट्स इसकी तैयारी करना चाहते हैं, CDP पढ़ना चाहते हैं, तो सीटेट परीक्षा के लिए और आपके 31 जनवरी से पहले पहले विद प्रैक्टिस में बाल विकास का कोर्स आपको करवा दूंगा। तो चलिए, जितने भी स्टूडेंट जुड़ चुके हैं, वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए। सभी को हेलो, सभी को हाय, सभी को गुड इवनिंग। दिवाली की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं सभी को। दिवाली निकल चुकी है, जैसे सुख शांति समृद्धि आपके जीवन में दिवाली के जो मैसेजेस आए थे, तो सुख शांति समृद्धि आपके जीवन में हमेशा रहे दिवाली की तरह। और खूब धूमधाम से आपने, उम्मीद करता हूँ, दिवाली मनाई होगी और हमने भी मनाई है। ज़्यादा पटाखे वगैरह नहीं फोड़े थे हमने, कुछ पटाखे फोड़े थे। तो यहाँ पर हम ये नहीं बोलेंगे कि आप पटाखे फोड़िए मत फोड़िए, आपका मन है तो बिल्कुल धूमधाम से दिवाली मनाइए, है ना। तो चलिए, जितने भी स्टूडेंट जुड़ चुके हैं, आज हम लेक्चर शुरू कर रहे हैं। बाल विकास का तीसरा वीडियो है ये, और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये टू ए क्यों लिखा है, क्योंकि दूसरा जो लेक्चर था उसी का ही आज हम पार्ट को डिस्कस करने वाले हैं। आज हम वृद्धि और विकास से बेस्ट कुछ क्वेश्चंस मुझे मिले हैं, वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। जो मैंने आपको ग्रोथ एंड डेवलपमेंट इससे पहले पढ़ाया है, उसमें मैंने आपको कुछ क्वेश्चंस थे वो नहीं करवाए थे, उसके कुछ क्वेश्चंस मैं आपको आज करवा दूंगा और आपको वृद्धि और विकास बड़े अच्छे से समझ में आ जाएगा, है ना। तो चलिए शुरुआत करते हैं। ये हमारे दोस्तों सोशल मीडिया हैंडल्स हैं, आप जुड़ सकते हैं। आप हमारे टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और फेसबुक से जुड़ सकते हैं। इसके अलावा हमारा ऑफिशियल ऐप है DK Academy. आपको चार से पाँच दिन में आपके और लूंगा और चार से पाँच दिन में आपको जो CDP है उसका कोर्स मैं आपको इस ऐप में पीडीएफ के तौर पर उपलब्ध करवा दूंगा, है ना। तो आप हमारे ऐप को भी जरूर डाउनलोड करेंगे, है ना। चलिए शुरुआत करते हैं, बढ़ते हैं आज के पहले प्रश्न पर। सभी लोग तैयार हो जाइए, बड़े आराम से आंसर करिएगा। शारीरिक वृद्धि और विकास को कहते हैं, शारीरिक वृद्धि और विकास को क्या कहते हैं? तत्परता, अभिवृद्धि, गतिशीलता या फिर अनुवांशिकता। हम शारीरिक वृद्धि और विकास को क्या कह सकते हैं, क्या कहते हैं? तत्परता, अभिवृद्धि, गतिशीलता, अनुवांशिकता। चलिए बताइए, नीचे कमेंट्स करके सब लोग आंसर करेंगे। चलिए आंसर मैं आपको बता देता हूं। इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर टू है। अभिवृद्धि को ही हम कभी-कभी वृद्धि को ही हम अभिवृद्धि कहते हैं। जो हमारे शरीर में जो भी वृद्धि हो रही है उसके लिए एक हिंदी वर्ड है अभिवृद्धि, तो इसको आप याद कर लीजिए, अभिवृद्धि। तत्परता, तो तत्परता का सिद्धांत बालक सीखने के लिए तत्पर होता है, वो सारी चीजें आपको पता है। गतिशीलता, आनुवांशिकता आपके हेरिडिटी से संबंधित है, तो इससे मैं इसका कोई रोल नहीं है। शारीरिक वृद्धि और विकास को हम अभिवृद्धि कहते हैं, इस वर्ड को आप जरूर याद कर लीजिएगा। पहले वाले का आंसर ऑप्शन नंबर बी यानी कि टू है। आगे बढ़ता हूं मैं।
बच्चों के विकास के सिद्धांत को समझना शिक्षक की सहायता करता है। ये क्वेश्चंस शायद हम कुछ महीने पहले डिस्कस कर चुके थे, इंपॉर्टेंट लगा मुझे और चैप्टर के साथ था, इसलिए मैं आपके साथ फिर दोबारा से डिस्कस कर रहा हूं कि बच्चों के विकास के सिद्धांतों को जब एक शिक्षक समझता है तो शिक्षक की वो इसमें क्या सहायता करते हैं सिद्धांत समझना। शिक्षार्थी की आर्थिक पृष्ठभूमि को पहचानने में, बालक को क्यों पढ़ाना चाहिए यह स्थापित करने में, विद्यार्थियों की भिन्न अधिगम शैलियों को प्रभावी रूप से संबोधित करने में, बालक के सामाजिक स्तर को पहचानने में। बताइए नीचे कमेंट्स करके कि एक टीचर की हेल्प, ये जो विकास के सिद्धांत हैं इनको समझना कैसे मदद करेगा। अच्छा, विकास के जो भी सिद्धांत हैं वो मैं आपको इससे ठीक नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, यानी कि कल शाम को जो क्लास होती है ना आपकी डेली नौ बजे होती है, तो शाम को डेली नौ बजे क्लास होती है, तो कल वाली क्लास में आपको बाल विकास के सारे सिद्धांत समझा दूंगा, है ना। तो ये क्वेश्चन सिद्धांत से आ गया है, फिर भी बताइए नीचे कमेंट्स करके कि आंसर क्या होगा, एक शिक्षक की कैसे हेल्प करेंगे ये सिद्धांत। चलिए मैं आपको आंसर बता देता हूं। जो भिन्न भिन्न अधिगम शैलियां हैं उनको प्रभावी रूप से एक शिक्षक संबोधित कर पाएगा। बालक के सिद्धांत अगर एक टीचर को समझ में आ जाते हैं कि बालक का जो विकास है वो कैसे कैसे होता है, किन सिद्धांतों पर होता है, तो उसके पास जो अधिगम शैलियां हैं जिनका वो प्रयोग करता है कक्षा में, उनको प्रभावी रूप से वो संबोधित यानी कि उनका प्रयोग कर पाएगा, है ना। तो जितना ज्यादा टीचर एक बालक के बारे में जान पाएगा उतने अच्छे से वो उसको पढ़ा और समझा पाएगा। ये बात आपको पता होनी चाहिए। दूसरे वाले का ऑप्शन नंबर सी यानी कि तीन है। निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? ये आपके सामने ऑप्शन है कि कथन सही नहीं है। इनमें से कौन सा ऑप्शन का जो कथन है वो सही नहीं है वो बताएंगे आप नीचे कमेंट्स करके। वृद्धि और विकास अंतः संबंधित हैं, वृद्धि पहले है विकास बाद में, विकास संख्यात्मक है, वृद्धि गुणात्मक है। बताइए नीचे कमेंट्स करके आंसर। आपको बताना है कि कौन सा कथन सही नहीं है, यानी कि तीन ऑप्शन आपके कैसे होंगे, बिल्कुल सही। तो उन तीन ऑप्शन से आप वृद्धि और विकास के बारे में थोड़ी सी और नॉलेज आपको हो जाएगी। एक क्वेश्चन जो होगा, एक ऑप्शन सॉरी गलत होगा और उस गलत ऑप्शन से भी आपको विकास और वृद्धि के बारे में जानकारी मिलेगी। तो बताइए कौन सा कथन सही नहीं है। चलिए आंसर आपका आ गया होगा। इसका जो सही जवाब है ऑप्शन नंबर टू है, ये बिल्कुल गलत है। वृद्धि पहले है, विकास बाद में नहीं है। विकास सबसे पहले है और वृद्धि जो है वो विकास का ही एक अंश है। क्या है? अंश, एक पार्ट है, है ना। विकास का जो टॉपिक है वो काफी बड़ा है, इसका क्षेत्र काफी व्यापक है, लेकिन जो वृद्धि है इसका क्षेत्र बहुत ज्यादा संकुचित है। संकुचित यानी कि सीमित।
क्योंकि इसलिए है क्योंकि वृद्धि क्या है, विकास का ही एक छोटा सा भाग है। जब हम विकास के बारे में पढ़ते हैं तो हम वृद्धि के बारे में भी थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। इसके अलावा बाकी तीनों ऑप्शन आपके सही हैं, जैसे वृद्धि और विकास आपस में संबंधित होते हैं, विकास संख्यात्मक होता है तो बिल्कुल हो सकता है, वृद्धि गुणात्मक होती है, है ना, तो ये सारे ऑप्शन भी सही हैं। बाल विकास को सबसे अधिक प्रेरित करने वाला घटक है। बाल विकास को सबसे अधिक प्रेरित करने वाला घटक है। बालक के जो विकास को सबसे अधिक प्रेरित कौन सा कौन करेगा? प्रभावित नहीं, प्रेरित। बड़ा भवन, खेल का मैदान, उसकी बुद्धि या फिर यौन परिपक्वता। बताइए नीचे कमेंट्स करके आंसर कि बाल विकास को सबसे अधिक प्रेरित कौन करेगा? बड़ा भवन, खेल का मैदान, बुद्धि या फिर यौन परिपक्वता। चलिए आंसर मैं आपको बता देता हूं। इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर बी है, ऑप्शन नंबर टू, खेल का मैदान। सबसे अधिक जो बालक के विकास को प्रभावित करेगा या फिर सबसे ज्यादा प्रेरित करेगा वो खेल का मैदान है। कोई बड़ा भवन हो सकता है तो कोई बड़े भवन से विकास का कोई संबंध नहीं है, खेल की यहां पर कोई बात नहीं की गई है। बुद्धि बालक के विकास को प्रभावित करती है लेकिन सबसे अधिक प्रभावित नहीं करेगी। यौन परिपक्वता तो बाद की चीजें हैं, आपकी किशोरावस्था से बाद की चीजें हैं। यहां पर सबसे ज्यादा जो प्रेरित करेगा वो बाल विकास, बालक के विकास को वो करेगा खेल का मैदान। कैसे करेगा कि जितना ज्यादा बालक का पूरे जीवन में विकास होता है, यानी कि तीनों अवस्थाओं में, हम तीन अवस्था पढ़ते हैं, तीन अवस्थाओं में जो भी विकास होता है वो खेल खेल में ही होता है। जितना ज्यादा बालक खेलेगा, व्यायाम करेगा, उतना ही ज्यादा अच्छा उसका विकास होगा। तो बालक के विकास को सबसे अधिक प्रभावित करने वाला जो घटक है वो खेल का मैदान है। फोर्थ वाले का आंसर ऑप्शन नंबर बी है, यानी कि टू वाला है। आगे बढ़ता हूं मैं। सर्वोत्तम विकास के लिए प्रारंभिक अनुभवों का स्वरूप होना चाहिए। सबसे ज्यादा सर्वोत्तम विकास के लिए प्रारंभिक जो अनुभव होते हैं उनका स्वरूप कैसा होना चाहिए? सामान्य, असामान्य, आदर्शवादी या फिर सुखद। बताइए नीचे कमेंट्स करके आंसर। सर्वोत्तम विकास के लिए प्रारंभिक अनुभवों का स्वरूप कैसा होना चाहिए? सामान्य, असामान्य, आदर्शवादी या फिर सुखद। चलिए आंसर मैं आपको बता देता हूं। जो आंसर है इसका सबसे पहले आंसर ऑप्शन नंबर थ्री है। सबसे बेहतर तरीके से अगर बालक का विकास करना है तो जो उसके प्रारंभिक अनुभव हैं, जो सबसे पहले वो एक्सपीरियंस करेगा, उसका स्वरूप आदर्शवादी होना चाहिए। यानी कि आदर्शवादी स्वरूप होंगे तो बच्चे का विकास भी सर्वोत्तम होगा। आदर्शवादी स्वरूप जैसे कोई भी चीज़ की उसमें नेगेटिविटी नहीं होनी चाहिए, सारी चीज़ें उसको अच्छी अच्छी बताई जाएं, पॉजिटिव पॉजिटिव चीज़ें सारी उसको बताई जाएं, जिससे क्या है उसका विकास भी अच्छे से हो सके। तो फाइव वाले का आंसर ऑप्शन नंबर थ्री है, यानी कि सी।
आगे बढ़ता हूं मैं, और हाँ, जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पर आंसर कर रहे हैं, आपके टोटल जितने भी क्वेश्चंस मैं कराऊंगा 15 से ज़्यादा कराऊंगा, जितने भी आपके क्वेश्चन सही होंगे तो अपना स्कोर सबसे पहले कमेंट्स में लिखेंगे। इसके अलावा क्वेश्चन ऑफ the day जो मैं आपसे पूछूंगा उसका भी स्कोर आप नीचे कमेंट्स में लिखेंगे, है ना। चलिए आगे बढ़ता हूं। शरीर के आकार तथा भार में वृद्धि होना क्या कहलाता है? जैसे शरीर का हमारा जो आकार है और हमारा जो भार है उसमें वृद्धि हो रही है, उसको हम क्या कहते हैं? अभिवृद्धि कहते हैं, विकास कहते हैं, दोनों कह सकते हैं, या फिर सुखद। अच्छा, ये क्वेश्चन शायद मैंने इससे पहले ठीक पहले करवा दिया है, है ना। इससे पाँच छः क्वेश्चन पहले, सॉरी पाँच छः तो हुई नहीं, दो तीन क्वेश्चन पहले ही मैंने आपको ये करवाया है। इसकी लैंग्वेज चेंज कर दी गई है, केवल केवल इसकी लैंग्वेज चेंज कर दी गई है। बताइए कि शरीर के आकार में और भार में जो वृद्धि होती है उसको क्या कहते हैं? तो अभी मैंने आपको बताया है उसको अभिवृद्धि कहते हैं। शारीरिक रूप से जो भी वृद्धि होती है उसको अभिवृद्धि कहते हैं, ये आप याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा, है ना। इसके सामने इंपॉर्टेंट लिखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। वृद्धि और विकास दोनों कैसी प्रक्रिया हैं? वृद्धि और विकास दोनों कैसी प्रक्रिया हैं? पूरक हैं, विरोधी हैं, अंत्य संबंधित हैं, या फिर ए और बी दोनों? पूरक भी हैं और विरोधी भी हैं। बताइए नीचे कमेंट्स करके आंसर। सेवन वाले का आंसर बताइए। वृद्धि और विकास दोनों कैसी प्रक्रिया हैं? एक दूसरे की पूरक हैं, एक दूसरे के विरोधी हैं, अंत्य संबंधित हैं, या फिर दोनों हैं? चलिए आंसर मैं आपको बता देता हूं। इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर सी यानी कि तीन है, अंत्य संबंधित। वृद्धि और विकास दोनों ही प्रक्रियाएं कैसी हैं? आपस में अंत्य संबंधित हैं, है ना। वृद्धि विकास से संबंधित है और विकास वृद्धि से संबंधित है, क्योंकि वृद्धि विकास का ही एक पार्ट है, है ना। तो चलिए दोनों अंतर संबंधित है, इसको आप याद कर लीजिए। सेवन वाले का आंसर ऑप्शन नंबर थ्री है। आगे बढ़ते हैं। विकास की प्रक्रिया में क्या होता है? विकास की प्रक्रिया में क्या होता है? नीचे कमेंट्स करके आंसर करिए। नई विशेषताएं व योग्यताओं का प्रकट होना, प्रगतिशील प्रक्रिया है, निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, उपर्युक्त सभी इसकी विशेषताएं हैं। विकास की प्रक्रिया में क्या होता है? नई विशेषताएं योग्यताएं प्रकट होती हैं, प्रगतिशील प्रक्रिया है ये, निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है विकास, या फिर उपर्युक्त सभी। चलिए आंसर मैं आपको बता देता हूं। इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर फोर है, उपर्युक्त सभी विकास की विशेषताएं हैं। बहुत सारी नई नई विशेषताएं और योग्यताओं योग्यताएं बच्चे सीखता है, कोई भी इंसान है उसका विकास हो रहा है तो बहुत सारी विशेषताएं और योग्यताएं उसमें आती हैं, है ना। प्रगतिशील प्रक्रिया है, है ना, तो रुकती नहीं है, निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, निरंतर रूप से चलती रहती है। तो सारी ही की सारी क्या है? विकास की विशेषताएं हैं। आठ वाले का आंसर ऑप्शन नंबर फोर है।
विकास प्रभावित होता है ग्रंथीय स्राव से, आनुवांशिकता से, आहार व पोषण से, सभी से। बताइए नीचे कमेंट्स करके आंसर कि विकास प्रभावित होता है। विकास सॉरी विकास किन किन चीजों से प्रभावित होता है? ग्रंथियों से, आनुवांशिकता से, आहार व पोषण से, सभी से। अच्छा, ये क्वेश्चन शायद मैं आपको कुछ दिन पहले ही बता चुका हूं, थोड़ा सा मैंने इसका एक पॉइंट डिस्कस किया था। बताइए नीचे कमेंट्स करके कि विकास प्रभावित होता है ग्रंथि स्राव से, आनुवांशिकता से, आहार व पोषण से या फिर सभी से। चलिए आंसर मैं आपको बता देता हूं। इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर फोर है, सभी से। जो विकास है वो अंतःस्रावी जो ग्रंथियां होती हैं वो क्या है, हार्मोन्स का स्त्रावण करती हैं। जैसे कोई ज़्यादा हार्मोन्स का स्त्रावण कर दिया तो बहुत सारे रोग हो जाते हैं, है ना, कैंसर वगैरह हो जाते हैं। तो जब कोई रोग होगा तो आपके विकास को वो प्रभावित करेगा, है ना। आनुवांशिकता से यानी कि हेरिडिटी से, तो बहुत सारी जो चीज़ें होती हैं आनुवांशिकता पर ही निर्भर करती हैं। आपने देखा होगा जो हष्टपुष्ट माता पिता होते हैं उनकी संतान भी ज़्यादातर आपको हष्टपुष्ट ही मिलेगी। तो आनुवांशिकता भी ज़रूरी है। और जैसे बहुत सारी बीमारियां हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो आनुवांशिकता से बच्चे को प्राप्त होती हैं, तो आनुवांशिकता भी विकास को प्रभावित करता है। आहार व पोषण, आहार व पोषण का मतलब है वातावरण से, यानी कि वातावरण में जैसा उसको आहार, जैसा आप उसको पोषण दोगे वैसा ही बच्चे का विकास होगा। अगर उसको पोषण नहीं मिल पाता है तो बहुत सारे रोग होते हैं, कुपोषण का शिकार हो सकता है वो। तो ये सभी चीज़ें क्या हैं, विकास को प्रभावित करती हैं। नाइन वाले का आंसर ऑप्शन नंबर फोर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मानव विकास क्या है? मानव विकास क्या है? गुणात्मक है, मापनीय है, मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों हैं, या फिर मात्रात्मक है। बड़ा ही सिंपल सा और इजी क्वेश्चन है, आपको दस बार मैंने बता दिया होगा। <coughs> जो विकास होता है वो क्या है, तो मैंने आपको बताया था जो वृद्धि होती है वो तो मात्रात्मक होती है वृद्धि, और जो विकास होता है वो मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों होता है, है ना। मात्रात्मक और गुणात्मक दोनों ही होता है विकास, है ना। इसको माप भी सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई, वो सारी चीज़ें, शरीर का जो वजन है, है ना, वो सारी चीज़ें मात्रात्मक विकास के अंतर्गत भी आती हैं। गुणात्मक यानी कि संवेगों का विकास हो रहा है, बच्चे का जो संज्ञान है, परिपक्वता आ रही है, शरीर में दृढ़ता आ रही है, वो सारी चीज़ें उसके गुण हैं, है ना। तो सारी चीज़ें क्या हैं, मानव विकास यही है जिसमें मात्रात्मक और गुणात्मक चीज़ें दोनों आती हैं, दोनों विषय शामिल होते हैं। तो दस वाले का आंसर ऑप्शन नंबर थ्री यानी कि सी है। आगे बढ़ते हैं। वृद्धि और विकास के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो वृद्धि और विकास के संदर्भ में इसमें से कौन सा कथन सत्य है, बताएंगे नीचे कमेंट्स करके आंसर।
अच्छा, इसमें कथन दिए हैं, है ना, तो देख लेते हैं कौन से कथन है। वृद्धि विकास की प्रक्रिया का एक चरण होता है जिसका क्षेत्र असीमित होता है। विकास स्वयं में एक विस्तृत अर्थ रखता है एवं वृद्धि इसका एक भाग होता है। विकास एक सतत प्रक्रिया है जो बालक के परिपक्व होने के बाद भी चलती रहती है। तो बताइए नीचे कमेंट्स करके कि कौन सा कथन इसमें से सही है, कौन सा कथन सही नहीं है। चलिए, केवल एक सही है कि ए और बी दो सही हैं, बी और सी यानी कि दूसरा तीसरा सही है, या फिर ये सभी सही हैं, ए बी सी तीनों सही हैं। नीचे कमेंट्स करके आंसर बता दीजिए, वृद्धि और विकास के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है। चलिए आंसर मैं आपको बता देता हूं, इसका जो सही जवाब है ऑप्शन नंबर फोर है। ये सभी कथन सही हैं। वृद्धि विकास की प्रक्रिया का ही एक चरण है, विकास के अंतर्गत ही आती है वृद्धि, है ना। इसका क्षेत्र असीमित है, यानी कि जिसका क्षेत्र असीमित है, वृद्धि विकास की प्रक्रिया। अच्छा, ये गलत हो गया, गलत हो गया ये, सॉरी, यहां पर ये आंसर नहीं होगा। वृद्धि विकास की प्रक्रिया का एक चरण है जिसका क्षेत्र असीमित है, असीमित क्षेत्र ही है, सीमित क्षेत्र होता है, तो ये कट गया हमारा, है ना। विकास स्वयं में एक विस्तृत अर्थ रखता है, तो बड़ा ही विस्तार में अर्थ होता है विकास का, ये बात सही है। इसका वृद्धि, वृद्धि इसका एक भाग होता है, तो ये सही है हमारा। तो यहां पर हमें बी सही मिल चुका है, है ना। आगे बढ़ लेते हैं। विकास एक सतत प्रक्रिया है, सही बात है, जो बालक के परिपक्व होने के बाद भी चलती है, तो बिल्कुल सही बात है। तो यहाँ पर आंसर मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी यानी कि तीन वाला होगा। बी और सी दो कथन आपके आपके सही हैं, है ना। थोड़ा सा कंफ्यूजन कर, कर दिया था इसने, पहली लाइन में ठीक बोल दिया था, लेकिन जो दूसरी लाइन में उसमें थोड़ा सा ट्रिकी रूप से इसने पूछ लिया था, है ना। तो कंफ्यूज करने की कोशिश की थी इसने, लेकिन हमें क्या है, बड़ी आसानी से, बड़े ध्यान से, तसल्ली से क्वेश्चन को पढ़ना है, है ना। तो यहाँ पर दो कथन सही हैं, बी और सी। ग्यारह वाले का आंसर ऑप्शन नंबर सी यानी कि तीन होगा। ये क्वेश्चन भी शायद मैं पहले एक बार करवा चुका हूं आपको कुछ महीने पहले। वृद्धि शब्द का प्रयोग डैश परिवर्तनों के लिए तथा विकास का प्रयोग डैश परिवर्तनों के साथ साथ डैश परिवर्तनों के लिए होता है। तो थोड़ा सा समझने वाला क्वेश्चन है। ऑप्शन आपके दिए हैं, वृद्धि का प्रयोग व्यवहारिक परिवर्तनों के के लिए तथा विकास का प्रयोग व्यवहारिक परिवर्तनों के साथ साथ परिवर्तनों के लिए होता है। अच्छा, व्यवहारिक परिणामात्मक, व्यवहारिक परिमाणात्मक, परिमाणात्मक, व्यवहारिक परिमाणात्मक, व्यावहारिक परिमाणात्मक। अच्छा, एक चीज देख लीजिए, जैसे मैं बोल लेता हूं कि मान लीजिए कि राम है, वो बाइक अच्छी चला लेता है, है ना। बाइक अच्छी चलाने के साथ साथ, जैसे मान लीजिए वृद्धि शब्द का प्रयोग, जैसे मान लीजिए राम है वो बाइक अच्छी चला लेता है, इसके अलावा बाइक अच्छी चलाने के साथ साथ वो कार भी चला लेता है। तो यहाँ पर आप देखोगे कि ये पहला जो फिल है, जो फिल इन the blank है, जो इसमें आएगा वही दूसरे वाले फिल इन the blanks में आएगा, है ना। जैसे मैं बोल लेता हूं कि राम क्या है, मोबाइल अच्छा चला लेता है और मोबाइल अच्छा चलाने के साथ साथ कंप्यूटर भी चला लेता है, है ना। तो जो ऑप्शन में पहले वाले में आएगा फिल इन the blanks में, वो दूसरे वाले में भी आएगा, है ना। अब हम आगे बढ़ लेते हैं कि वृद्धि शब्द का प्रयोग, जो वृद्धि है उसके लिए हम व्यवहारिक बोलेंगे या फिर परिमाणात्मक बोलेंगे। वृद्धि के लिए हम व्यवहारिक चीजें वृद्धि में आती हैं या फिर परिमाणात्मक चीजें वृद्धि में आती हैं, बताइए नीचे कमेंट्स करके। अब देखिए, वृद्धि में हमेशा परिमाणात्मक चीजें आती हैं जिनका परिमाणात्मक यानी कि मात्रात्मक चीजें, जिनका हम मापन कर सकें, जिनको हम मीजर कर सकें। तो हमें पता लग गया कि व्यवहारिक तो नहीं हो सकती बुद्धि, तो ये ऑप्शन भी कट गया, ये ऑप्शन भी कट गया। तो वृद्धि जो है उसका हम परिमाणात्मक के साथ साथ वृद्धि शब्द का प्रयोग परिमाणात्मक परिवर्तनों के लिए तथा विकास का प्रयोग परिमाणात्मक परिवर्तनों के साथ साथ व्यवहारिक के लिए होता है। तो आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, है ना। क्योंकि मैंने बताया था कि अगर पहले में अगर परिमाणात्मक आ गया तो दूसरे में भी वही आएगा, जो आंसर पहले वाले फिल इन the blanks में आएगा वो दूसरे वाले में भी आएगा, है ना। आपको यहां से ये समझ में आ गया होगा। अब ऐसा तो नहीं होगा कि वृद्धि शब्द का प्रयोग परिमाणात्मक परिवर्तनों के साथ साथ विकास का प्रयोग व्यवहारिक परिवर्तनों के साथ साथ परिमाणात्मक के लिए होता है, ऐसा तो नहीं होगा, लैंग्वेज गलत हो जाएगी। तो आंसर आपका ऑप्शन नंबर थ्री ही होगा इसमें। बारह वाले का आंसर ऑप्शन नंबर सी यानी कि थ्री है। आगे बढ़ते हैं। सभी बच्चों का स्वास्थ्य शारीरिक विकास सभी प्रकार के विकास की पहली शर्त है। इसके लिए किन मूल्य आवश्यकताओं पर ध्यान देना आवश्यक है? पौष्टिक आहार, शारीरिक व्यायाम, मनोवैज्ञानिक सामाजिक जरूरतें। बताइए नीचे कमेंट्स करके आंसर। सभी बच्चों का स्वस्थ शारीरिक विकास सभी प्रकार के विकास की पहली शर्त है। तो यहां से हमें पता लग गया कि जो शारीरिक विकास है, सभी जो विकास होते हैं शारीरिक के अलावा मानसिक, संवेगात्मक, सामाजिक, भाषाई विकास, सभी विकासों में सबसे पहली शर्त है शारीरिक विकास। इसके लिए किन मूल्य आवश्यकताओं पर ध्यान देना आवश्यक है, यानी कि इसके लिए हम किन चीजों पर ध्यान देंगे शारीरिक विकास के लिए? उसके पौष्टिक आहार पर, उसके शारीरिक व्यायाम पर, मनोवैज्ञानिक और सामाजिक जरूरतों पर। अब केवल एक पर ध्यान देंगे, ए और सी, यानी कि पहले और तीसरे पर ध्यान देंगे, ए और बी दोनों पर ध्यान देंगे या फिर इन सभी पर ध्यान देंगे। चलिए नीचे कमेंट्स करके आंसर बता दीजिए। थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन है, सोच समझकर आराम से आंसर करिए, कोई जल्दी नहीं है। शारीरिक विकास के लिए किन आवश्यकताओं पर ध्यान देना जरूरी है?
चलिए आंसर मैं आपको बता देता हूं, इसका जो सही जवाब है ऑप्शन नंबर फोर है। सभी चीजों पर आपको ध्यान देना पड़ेगा। पौष्टिक आहार का तो आपको समझ में आ गया होगा कि पौष्टिक आहार मिलेगा तो उसका शारीरिक विकास भी तभी अच्छे से हो पाएगा, ये तो आपको समझ में आ गया होगा। शारीरिक व्यायाम भी उसको करना पड़ेगा, शारीरिक विकास के लिए शारीरिक व्यायाम भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो ये भी उसको करना पड़ेगा। अब आपको यहाँ पर कंफ्यूज हो रही है कि मनोवैज्ञानिक सामाजिक जरूरतें शारीरिक विकास के लिए इंपॉर्टेंट है या फिर नहीं है। तो मैं आपको बताता हूँ कि मनोवैज्ञानिक जो जरूरतें हैं, जैसे मनोवैज्ञानिक रूप से जो बालक है वो ग्रस्त है किसी समस्या से, जैसे मेंटल स्ट्रेस है उसको, जब उसको मेंटल स्ट्रेस बहुत ज़्यादा होगा तो उसका शारीरिक विकास पर इसका प्रभाव पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा? तो बिल्कुल पड़ेगा। मेंटली डिस्टर्ब है बच्चा, बहुत ज़्यादा टेंशन में है, है ना, तो जितना ज़्यादा टेंशन में होगा उसका प्रभाव आपको शारीरिक, उसके शरीर पर भी देखने को मिलेगा। तो ये ये बातें आपको समझ में आ गई होंगी। सामाजिक जरूरतें भी इसी में आता है, सामाजिक सामाजिक रूप में कि बाका हवा, वातावरण, साफ सफाई, तो वो भी इंपॉर्टेंट है समाज में जो भी चीज़ें हैं शारीरिक विकास के लिए। तो आंसर आपको समझ में आ गया कि तीनों चीजें जरूरी है शारीरिक विकास के लिए। पौष्टिक आहार भी जरूरी है, शारीरिक व्यायाम भी जरूरी है, मनोवैज्ञानिक और सामाजिक चीजें भी जरूरी है। तो आंसर हो जाएगा आपका थर्टीन वाले का ऑप्शन नंबर फोर। आगे बढ़ते हैं। शिक्षण की विभिन्न विधियों के प्रयोग के लिए कौन सी अवस्था सर्वाधिक उपयुक्त है? शिक्षण की विभिन्न विधियों के प्रयोग के लिए कौन सी अवस्था सर्वाधिक उपयुक्त है? अच्छा, कि शिक्षण की बहुत सारी जो विधियां हैं जो एक टीचर यूज करता है, उसके लिए सबसे अच्छी अवस्था कौन सी है? बाल्यावस्था, शैशवावस्था, प्रौढ़ावस्था, किशोरावस्था। चलिए बताइए नीचे कमेंट्स करके, जो आगमन निगमन विधियां होती हैं, जिन विधियों का प्रयोग करके एक कक्षा में बालकों को पढ़ाया जाता है, उनके लिए सबसे बेस्ट जो आयु है, अवस्था है, वो कौन सी है? बाल्यावस्था है, शैशवावस्था है, प्रौढ़ावस्था है या फिर किशोरावस्था है? चलिए आंसर मैं आपको बता देता हूं। इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर वन है। देखिए शैशवावस्था में तो बालक छोटा होता है बहुत, शैशवावस्था में तो बालक ऐसा नहीं है कि स्कूल में जा पाए और शिक्षण की जो विधियां हैं उस उनका प्रयोग उस पर कर, करें। जब बाल्यावस्था आ जाती है छः से बारह वर्ष, तो छः से बारह वर्ष में ही ज़्यादातर बालक के ऊपर क्या है, बहुत सारी शिक्षण विधियों का प्रयोग किया जाता है। और बहुत सारी शिक्षण विधियां हैं, एक वीडियो में सेपरेट लेकर आऊँगा जिसमें बहुत सारी शिक्षण विधियों के बारे में हम चर्चा करेंगे। बाल्यावस्था में इन सभी शिक्षण विधियों का प्रयोग करना सर्वाधिक उपयुक्त होता है। तो आंसर है फोर्टीन वाले का ऑप्शन नंबर वन है ना। तो फोर्टीन वाले का आंसर ऑप्शन नंबर वन है, आपको समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया है कुछ भी किसी भी क्वेश्चन में तो नीचे मुझे कमेंट्स करना, कुछ भी नहीं समझ में मैं जरूर कोशिश करूंगा आपका आंसर करने की, है ना। इसके अलावा जो क्वेश्चन ऑफ the day जो आपसे पूछा जाएगा उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करके नीचे कमेंट्स करना है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं।
इस अवस्था में बालक नई खोज करने और घूमने की प्रवृत्ति बहुत अधिक बढ़ जाती है। ऐसी कौन सी अवस्था है जिसमें बालक खोज करता है और जो घूमने की है वो भी प्रवृत्ति उसमें बढ़ जाती है, यानी कि पूरा दिन घूमने की कोशिश करता है, पूरा सुबह शाम बिल्कुल पूरा घूमता ही रहेगा। तो कौन सी अवस्था है वो? शैशव काल है, उत्तर बाल्यकाल है, किशोरावस्था है या फिर प्रौढ़ावस्था है? बताइए नीचे कमेंट्स करके कि कौन सी अवस्था में बालक नई नई खोजें करता है और घूमने की प्रवृत्ति उसमें आ जाती है। शैशव काल, उत्तर बाल्यकाल, किशोरावस्था या फिर प्रौढ़ावस्था। चलिए आंसर मैं आपको बता देता हूं, आंसर इसका ऑप्शन नंबर टू है, उत्तर बाल्यकाल। उत्तर बाल्यकाल कितना हो गया? नौ से बारह वर्ष। तो नौ से बारह वर्ष का जो बालक है उसमें आप देखोगे बहुत ज़्यादा वो घूमेगा फिरेगा। नौ से बारह वर्ष का बालक बहुत ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ घूमेगा। कोई मान लीजिए किसी को जनरल स्टोर की कोई दुकान है उस पर जाना है तो वो अपने साथ अपने चार मित्रों को और लेकर जाएगा बिना किसी बात के। ऐसे ही वो क्या है, छोटे छोटे काम के लिए चार चार जो फ्रेंड हैं उसके वो साथ जाएंगे, है ना। नई खोज करने की प्रवृत्ति भी आ जाती है। जैसे इस उम्र में जो दस या दस बारह साल के जब हम थे तो इस उम्र में बहुत सारी चीज़ें करते थे, बहुत सारी नई नई चीज़ें हमें पता लगती थी, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट हम करते रहते थे। जो लकड़ी होती है उनकी गाड़ी बनाना, है ना, जो बांस होते हैं उनकी गाड़ी बनाना, इसके अलावा जो इलेक्ट्रिक्स कार वगैरह आती हैं उनकी गाड़ियाँ बनाना, मोटर को इकट्ठा करना, जो मोटर्स वगैरह होती हैं, छोटी छोटी चीज़ों को बहुत ज़्यादा नई नई खोज करने की प्रवृत्ति होती है इस अवस्था में, है ना। तो उत्तर बाल्यकाल इसका आंसर होगा। फिफ्टीन वाले का आंसर ऑप्शन नंबर बी है, उत्तर बाल्यकाल। और क्वेश्चन ऑफ द डे आपकी स्क्रीन पर है, जिसका जवाब आपको ऑफलाइन वाली कमेंट्स में देना है। यहां पर आप दे सकते हैं, लेकिन ऑफलाइन जो कमेंट्स होती है उसमें भी आपको इसका आंसर करना है। इसके अलावा आपको एक्सप्लेन भी आप उसमें अपना कर सकते हैं। इसके अलावा आपको इसमें आपका स्कोर भी बताना है कि पंद्रह क्वेश्चन में से आपके कितने सही हैं, है ना। पंद्रह सोलह जितने भी हैं आप अटेम्प्ट करोगे उसमें से कितने आपके सही हैं नीचे कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताना, क्योंकि क्वेश्चंस की जो प्रकृति है हम नॉर्मल रखते हैं, टफ क्वेश्चन नहीं रखते हैं। जैसी प्रकृति आपकी क्वेश्चन पेपर की होती है वैसा ही हम रखते रखने की कोशिश करते हैं। ऐसा नहीं है कि टफ क्वेश्चन रख दें, उससे कुछ नहीं होता है। टफ क्वेश्चन पढ़ने से कुछ नहीं होता है, इजी क्वेश्चन पढ़ने से कुछ नहीं होता है। क्वेश्चन वैसे ही पढ़ो जो एग्जाम में आते हैं। किस अवस्था के बाद व्यक्ति परिपक्व हो जाता है? ऐसी कौन सी अवस्था है जिसके बाद व्यक्ति मैच्योर हो जाता है? जैसे आप और हम हैं, तो आप और हम कौन सी अवस्था के बाद मैच्योर हुए हैं, इसका जवाब देना है आपको नीचे कमेंट्स में, है ना। एग्जाम्पल भी दे देना कि कैसे आपको क्या समझ में आया है। बाल्यावस्था के बाद, शैशवावस्था के बाद, प्रौढ़ावस्था के बाद, किशोरावस्था के बाद। अब क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना तभी आंसर करना। इसमें यह नहीं पूछा गया है कि किस अवस्था में बालक परिपक्व हो जाता है, किस अवस्था के बाद परिपक्व होता है, यानी कि परिपक्वता काल से पहले की अवस्था आपको बतानी है। तो ये क्वेश्चन ऑफ द डे है जिसका जवाब आपको देना है नीचे कमेंट्स में।
तो दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चंस समाप्त होते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। इसको लाइक करना है, आपको शेयर करना है, हर एक व्यक्ति को, हर अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में आपको ज़रूर इसको शेयर करना है। पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना है और बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लेना। सभी लोग बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लें जैसे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मिलते हैं आपसे कल शाम को नौ बजे। आज के लिए इतना ही। Bye bye, take care.